तो हलो गाईज यह Samsung Galaxy Tab A7 है 332 में जो कि मैंने 14,200 रुपय में खरीदी थी तो आज मैं आपको यही बताऊंगा कि यह मुझे 14,200 रुपय कैसे पड़ी तो आप वीडियो के एंड तक जोड़े रहिए और प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब और जितन ज्यादा ह करता है तो आप कमेंट सेक्शन और कमेंट कीजिए तो बेसिकली आपको जाना है गूगल पर जाने कब आपको सर्च मानना है Samsung संग स्टूडेंट देखो इसमें बेसिकली ऊपर आ जाता है स्टूडेंट प्रोग्रम यहाँ पर आप किलिक करोगे ठीक है तो यहाँ पर ने दिखो आपको एक ओप्शन आए गई है आप इस पर किलिक कर दोगे हाँ अभी चाहसे की दो मेंट रुख जाहिए बस हाँ तो बेसिकली क्या होता है इसमें एक ओप्शन होता है लॉग इन आउगा तो जिल लोगों ने इसमें रिजिशन कर रखा है तो उनको पता होगा कि यहां से आपकी स्कूल की आईड़ी मिलती है आपको एक स्कूल से email ID मिलती है तो आप उसके थ्रू लोग इन कर सकता है अगर बेसिकली आपको नहीं मिली है या किसी भी रीजन से कुछ भी प्रोब्लम हो तो देखो मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है बेसिकली यहां पर जाना है अल्लोग उफर्स पर यहां प पर क्लिक करोगे तो यहां से आपको जाता है यहां से आपको इसको कंफिर्म करने के ओक्यों कर देना है तो two minutes तो यहां पर जाने के बाद बस दो मिनिट हाँ तो यहां पर जैसे आप एंडरोल करो देखो बेसिकली यहां पर बहुत सारी टैप्स हैं अभी फिलाल देखो बेसिकली क्या हुआ है जो इस टैब है इसकी कॉस्ट बढ़ गई है आप देख रहे हो तो आपके नों कुछ तैम वेट कीजिए कुछ टैम वास बेट कीजिए मैं आपको सारी प्राइज दिखा दे रहा हूं यह देखिए तो क्या हुआ था जो मेरे ना मैंने इसको ओडर किया था लमसम दो तारीक को तो उस टैम पर ना तो यह जो प्राइस थी तो वह मुझे पढ़ दी ती 16,200 रुपे 16 1199 करके पढ़ रही थी तो उसकत क्या होता बेसिकली जैसे आपको यहां पर पता है मैं आपको फोड़ा जूम करके बता देता हूं यह आपको ओफर दिख रहा है ना गैट अप टू तो बेसिकली क्या हुए 16,199 की मुझे मलब 16,200 की वैसे पढ़ी थी फिर दो जार रुप 16,200 तक जाती है टैबलेट तो जब यह जैसी 16,200 तक जाती है तो आप इससे जुड़े रही है जैसे आपको पता चल लेगी है मैं आपको इनफर्म कर दूँगा इतनी होगी है तब आप जाके इसे तुरंट बाय कर ले मेरा मानना तो यह है और एक और चीज मैं आपको गैस बोलना चाहूंगा कि यह जो टैबलेट है मेरी तो बेसिकली 4 डेज के अंदर आ गीती है और मुझे 5 डेज के इसके अंदर टाइम दिया था तो जो सर्विस बगर है ना उसमें भॉत बहुत अच्छा रहा है तो यही है और भी अगर आपको कोई प्रॉबलम बगर है तो आ कोई भले ही कर लेना लेकिन आपको सेमसंग के स्टुडेंट प्रोग्राम में एन्रोल करने के बाद ही ओडर करनी है उसके बाद ही आपको यह सारा जो आफर है ना वो मिलेगा उससे पहले नहीं मिलने वाला तो थैंक्यू गाइस अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो प्ल